Hello friends, welcome to stree corner. मैं हूं आपकी फ्रेंड आराधना। काफ़ी दिनों बाद आज वीडियो अपलोड कर रही हूं आप लोगों के लिए, बिकॉज़ अभी थोड़ा सा मेरा रूटीन जो है वो डिस्टर्ब हो गया था। मैं गांव गई हुई थी, पूजा वगैरह हुआ है, तो इस वजह से मैं पढ़ाई भी नहीं कर पा रही थी। मेरी पढ़ाई बीच में भी बंद हो गई थी। तो अब फिर से आज है फर्स्ट मार्च और मैंने अपनी पढ़ाई अब आज से स्टार्ट की है। अब से मैं कंटिन्यू करूँगी। आज के कंपटीशन के टाइम में वही आगे बढ़ सकते हैं जो स्मार्ट हैं और जो सिचुएशन को अच्छे से देख सकते हैं और उनके इफ़ेक्ट को ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। तो आपको भी स्मार्टनेस के साथ अपनी पढ़ाई करनी है। अभी यूपी टेट के बारे में जो इसका एग्ज़ाम कब होने वाला है, फॉर्म कब से भरे जाएंगे, सिर्फ सब लोग उम्मीदें ही लगा रहे हैं कि अप्रैल से होगा। अभी ऐसा कुछ ऑफिशियली नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो इस वजह से अभी से भी थोड़ा-थोड़ा पढ़ कर के हम अपनी तैयारी अच्छी कर सकते हैं। तो मैंने अब अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी है। लास्ट मंथ भी मैंने अपनी तैयारी स्टार्ट की थी, पर मेरी लापरवाही है, मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई। दो चैप्टर्स ही किए हैं मैंने बस। उसके बाद फिर बच्चे भी बीमार पड़ गए, फिर मुझे गांव जाना पड़ गया और इस वजह से। बट अभी क्योंकि मार्च स्टार्ट हो गया है, अब कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है एग्ज़ाम का, तो अब से मैं अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करूँगी और आपके साथ अपनी जर्नी भी शेयर करूँगी, क्योंकि मेरे साथ मेरी बहुत से फ्रेंड्स हैं जो अपनी तैयारी कंटिन्यू करते हैं, मुझसे अपनी जर्नी शेयर करते हैं। तो अभी मैं बेड पे ही बैठ के पढ़ रही हूँ ताकि बच्चे उठे ना, क्योंकि जिनके भी छोटे बच्चे हैं वो खुद को रिलेट कर पा रहे होंगे मुझसे कितनी प्रॉब्लम होती है छोटे बच्चों के साथ पढ़ाई करने में। और आप लोग हमेशा बोलते हैं कि दीदी अपना डेली रूटीन शेयर करिए, तो क्योंकि मैं घर पे ही अभी रहती हूँ, दोनों बच्चे छोटे हैं और इस समय मैं अभी लास्ट दो मंथ से अकेले ही हूँ, मम्मी भी यहाँ पे मेरे साथ नहीं रह रही हैं, तो इस वजह से बहुत प्रॉब्लम होती है और मेरा कुछ भी एक फ़िक्स रूटीन नहीं होता है। हस्बैंड भी होते हैं साथ में, बट क्योंकि अब अपना काम छोड़ के तो घर पे नहीं बैठ सकते हैं, तो इस वजह से मुझे ही बच्चों को भी देखना होता है अकेले। और कई बार ऐसा होता है कि हस्बैंड भी घर पे नहीं होते हैं, तो मुझे अकेले ही बच्चों को भी देखना होता है और अपनी पढ़ाई, घर के काम, ये सब भी मैनेज करना होता है। तो इसलिए मेरा कोई एक फ़िक्स रूटीन नहीं होता है कि मैं इतने से इतने बजे तक ये काम ही करूँगी, क्योंकि बच्चों के मूड का कुछ पता नहीं होता। हाँ, बट मेरी पढ़ाई का रूटीन फ़िक्स होता है, कुछ चीज़ें होती हैं जो मेरी फ़िक्स होती हैं, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। पर जो भी मैं वीडियो शेयर करती हूँ, मेरा डेली रूटीन ऑलमोस्ट वैसा होता है, एग्जैक्टली वैसा नहीं होता है, बट ऑलमोस्ट वैसा ही होता है, क्योंकि कब कैस क्या होने वाला है हमें नहीं पता होता है। बच्चे कब गिर जाते हैं, कब उनको चोट लग जाती है, कब बीमार पड़ेंगे, कब सोएंगे, इसका कुछ फिक्स तो नहीं होता है। हम कोशिश करते हैं चीज़ों को मैनेज करने के लिए और काफ़ी हद तक कर भी लेते हैं। और ऐसे ही मैं मैनेज करके अपनी पढ़ाई, अपने काम और अपने सारी और भी जो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है घर के, वो सब मैनेज करती हूँ मैं। और अभी मैं कर रही हूँ सेकंड पेपर में जो एक्सप्लेनेशन दे रखा होता है पीछे, वो पढ़ रही हूँ मैं। मैंने प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व किया था तो उसमें क्वेश्चंस नहीं आ रहे थे, गलत नहीं थे, वो मुझे आ ही नहीं रहे थे, तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले जो उसका एक्सप्लेनेशन दे रखा है वही पढ़ लेती हूँ। तो उससे काफ़ी सब जो फैक्ट्स होते हैं ना वो हमारे दिमाग में बैठ जाती हैं चीज़ें, तो इसलिए अभी वही पढ़ रही हूँ मैं। अभी रिसेंटली सीटेट का एग्ज़ाम दिया है और जब उसके लिए पढ़ाई की है ना तो काफ़ी कुछ समझ में आया है कि हाँ क्या और कैसे हमें पढ़ना है, कैसे एग्ज़ाम्स में क्वेश्चंस आते हैं, तो काफ़ी हद तक हमें हेल्प मिल जाता है जब हम एक दो अटैम्प्ट दे रखे होते हैं। ये मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था और आप सब लोग पूछ रहे हैं कि दीदी आपने आंसर की चेक किया कि नहीं, तो मैंने चेक किया है, सिर्फ पेपर वन ही चेक किया क्योंकि पेपर वन में मेरा 92 मार्क्स ही आ रहा है, इस वजह से फिर पेपर टू मैंने चेक ही नहीं किया, फिर टेंशन बहुत ज़्यादा हो जाती है। बट कोई नहीं, जो भी होगा अब तो हो चुका है, अब उसको लेके पछताने से कोई फ़ायदा नहीं है। जो कमियां थी, जो गलतियां मैंने की, उसको सुधारना है। तो इस वजह से अभी यूपी टेट में मैं कोई कमी नहीं छोड़ना चाहती हूँ। तो अपना जो पहले का एक्सपीरियंस है उस हिसाब से जो मैंने, जैसे मैंने पढ़ाई की थी और जो मैंने कमी छोड़ी थी, अब उसको सुधार करके अब अपनी पढ़ाई करना स्टार्ट की हूँ। और आपके साथ भी अपनी जर्नी हर एक चीज़ मैं शेयर करूँगी, क्योंकि मुझसे इंस्पायर्ड होकर के मेरे बहुत से फ्रेंड्स हैं जो अपनी जर्नी स्टार्ट किए हैं, मेरे साथ पढ़ाई स्टार्ट किए हैं लोग, और ये सब ना मुझे काफ़ी मोटिवेट करता है। आप लोग की काफ़ी लोगों के कमेंट्स भी आते हैं कि दीदी आज आपकी वजह से हर एक विमेन यूट्यूब पे अपनी स्टडी की जर्नी शेयर कर रही है और यूट्यूब पे आई है, सबको प्लेटफॉर्म मिला है मुझको देख करके। मिनिमम 400 चैनल्स जो हैं वो stree corner से क्रिएट हुए हैं। तो ये सब चीज़ें मुझे मोटिवेट करती हैं। आप लोगों का इतना प्यार और सपोर्ट मिला है मुझे एक विमेन के लिए अपने घर के रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ, अपने बच्चों के रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ अपनी स्टडी कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल होता है, बट फिर भी आप लोग कोशिश कर रही हैं, मुझसे देख करके, मुझसे इंस्पायर्ड होकर के आप लोग कोशिश कर रही हैं अपनी चीज़ों को मैनेज करने का। तो ये भी मेरे लिए एक motivation होती है और मैं भी अपना फुल एफर्ट लगाती हूँ, अपना हंड्रेड परसेंट देती हूँ ताकि आ, कोई कमी ना छोड़ पाऊँ अपनी चीज़ों में। क्योंकि हम जो काम करते हैं ना, हमारा आज का किया हुआ काम ही हमारा कल जो है वो डिसाइड होगा, हमारा फ्यूचर कैसा होने वाला है ये टोटली डिपेंड करता है हमारे आज के मेहनत पे, हमारे आज के एफर्ट पे। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप लोग को पसंद आया होगा और अगर थोड़ा भी आप लोग को हेल्पफुल लगे ना तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं फिर कल सुबह के वीडियो में। और अभी बच्चे सो रहे हैं तो इनके उठने से पहले मुझे अभी फ्रेश अप भी होना है, नहाना भी है, ताकि जब तक ये उठे तब तक मैं अपना पूजा वगैरह कर ली रहती हूँ। तो मुझे भी फिर हेल्प मिलता है, चीज़ों को मैनेज मैं कर पाती हूँ। तब तक के लिए अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करिए और मिलते हैं फिर कल सुबह। आप भी अपनी चीज़ों को मैनेज करिए। और अभी ये सूर्य भगवान को जल दे रही हूँ मैं। गिया भी उठ गई थी तो मेरे साथ साथ ये छत पे आ गई है। बाकी अभी छोटी वाली बच्ची सो रही है, या फिर अगर उठी भी होगी तो उसके पापा हैं, तब तक फटाफट मैं पूजा करके और चाय वगैरह लेकर के पहुंच जाऊंगी, बच्चों का दूध और अपना चाय लेके।